बच्चे दानी की मौग को लेके बहुत सारे बाते होती हैं बच्चे दानी यानि सर्विक्स का माउथ यानि जो सर्विक्स होती है उसकी ओपनिंग को हम लोग बच्चे दानी कहते हैं तो आकिर यह कब-कब खुली रहती है क्योंकि एक women की life में बहुत सारे stages होते हैं वो कुवारी होती है तब ये cervix किस तरह का होता है या फिर शादी शुदा होती है तब ये cervix किस तरह से अपने रूप को बदलता है या फिर अगर वो pregnancy के लिए try कर रही है तब इसमें क्या-क्या बदलाव होते है या फिर अगर वो pregnant रहती है या फिर उनकी delivery नजदीक होती है तब इसमें क्या-क्या बदलाव होते हैं सारे बारे में compile करके एक ही वीडियो में summarize करके बना रही हो बिल्कुल unscripted वीडियो है मुझे नहीं पता ये कितनी लंबी होने वाली है तो प्लीज सपोर्ट करीगा शुरू से लेकि लाज तक सारी बाते समझने की कोशिश करीगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम हर्शिता वर्मा है और आप देख रहे हैं ट्विन्स वाइवर्ड तो जैसा मैंने आपको बताए कि ये जो बच्चे दानी का मूँ होता है ये फीमेल रिप्रोट्रक्टिव सिस्टम का एक बहुत ही इंपोर्टेंट अंग होता है जैसे हम लोग सर्विक्स पोलते हैं सर्विक्स की ओपनिंग बोलते हैं आप कुवारी लड़कियों के साथ क्या-क्या चीज़े होती है देखे कुवारी लड़किया हैं तो अव्वेसी बात है कि उनकी जो नॉर्मल जो मेंस्ट्रेशन होगी वो आती रहती है टाइम पर ही आती है क्योंकि शादी के बाद आपके मेंस्ट्रेशन बहुत जादा गरबर होती है लेकिन उसके पहले सबकी मेंस्ट्रेशन बिलकुल सही आती है तो ऐसे किस में क्या होता है जैसे ही आपके सर्विक्स का जो माउथ है वो उस टाइम पे यानि कि आपके मेंस्ट्रेशन टाइम पे ये उपन होता है जैसे कि आपने सुना होगा internal OS वो ही सारी चीज़े के बारे में बताऊंगी एक internal OS के उपर मैंने वीडियो बनाई थी तो आई बटन पर जाके सरूर देख लिजीगा बहुत ही easy language जो समझाया है कि आखिर ये internal OS क्या होती है तो जो उनके period का जो blood होता है वो शरीर के अंतर collect ना हो जाए इसलिए menstruation के दौरान उनकी ये जो cervix की opening है वो खुल जाती है और उनके private part के थूर ये सारे जो blood होते हैं, tissues होते हैं, mucus होते हैं वो सब कुछ इस दौरान निकल जाता है, यानि कि जिस समय तक आपका period आता है जिस समय तक bleeding आती है, उस समय तक आपके cervix का मुझ खुला होता है और period बंध होने के बाद ये automatically बंध हो जाता है ताकि कोई भी other infection आपके शरीर में प्रवेश ना कर पाए ये आपने बाते समझ ली, आप रही बात शादी शुदा जो ladies होती है उनके साथ क्या होता है तो दीखे शादी शुदा जो ladies होती है उनका evolution टाइम पे अगर वो relation प्लान करती है तो जो husband के cells होते हैं वो बाहर रहते हैं तो उनको enter होने के लिए यानि कि उनके शरीर में प्रवेश होने के लिए ये जो cervix का mouth है ये opening होती है बच्चे दाने की वो उनके evolution के time पे ये open होती है obviously बात है कि period के time पे भी होगी लेकिन सारे बातों को मैं समझा रही हूँ तो आप समझ पाईएगा उनको भी period होते हैं तो आप confuse मत वहिएगा कि उनको period के time पे नहीं होगा period के time पे भी खुलेगा लेकिन वो जब relation प्लान करती है evolution के time पे टो जब उनका evolution हो रहा होता है तब भी उनके cervix का mouth कुला होता है क्योंकि physical जब relation अगर आप बनाते हैं उसके बाद जो mail के cells होते हैं उनको enter होने के लिए उनको fertilize करने के लिए जो एग होता है उसको fertilize करने के लिए मेल के सेल्स को अंदर आने के लिए सर्विक्स का माउथ का खुला होना बहुत ज़्याद़ ज़रूरी है अगर सर्विक्स का माउथ नहीं खुला होगा तो प्रिग्नेंसी कंसीव नहीं होती है तो अगर वो ट्राइ करना चाहती है तो उनको evolution day के समय ही relation plan करना चाहिए इस समय सर्विक्स का माउथ खुला होता है और काफी असानी से आपको गर्बधारन होगा अगर आप गर्बधारन करना चाहते हैं आपको नहीं पता चल रहा है कि आपका evolution कब कब होगा तो evolution के symptoms आपको eye button पे या फिर end screen पे या तो description में आपको जरूर मिल जाएंगे तो देखना मत भूलिएगा रही बात अब जो ladies pregnant होती है तब उनके साथ क्या होता है तो जैसा आपको पता है कि जब उन्होंने pregnancy conceive कर ली यानि जो male के cells होते हैं वो अंदर तक पहुँच गए एग को वो fertilize कर दिया उसके बाद इस बच्चे दाने का कोई भी role नहीं होता है during the pregnancy यानि कि pregnancy के पूरे 9 महिने क्योंकि ना अब male के cells को अंदर आना है ना ही किसी तरह के bacterial infection या फिर कुछ भी ऐसे infection को भी रोकने के लिए आपकी cervix का जो mount है वो close हो जाता है तो आपको ये internal OS आपको closed ही मिलेगा तो वो इसी वज़ा से होता है ताकि बच्चे को किसी तरह का internally कोई भी नुकसान नहीं हो कोई भी external चीज मा के शरीर में प्रवेश्ट ना करे और बच्चे को किसी तरह का नुकसान नहीं हो तो ये completely close होता है लेकिन pregnant ladies की cervix का mouth कब खुला होता है उनके 9 महिने में वो खुलना start होता है मतलब धीरे धीरे करके वो 1 cm, 2 cm, 3 cm ऐसे ऐसे करके वो खुलता है और जब तक की cervix का mouth यानि बच्चे दानी का मूँ 10 cm तक नहीं खुलता है तब तक आपकी normal delivery possible नहीं हो पाती है तो अगर आपको normal delivery चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी normal delivery हो तो उससे आपके बच्चे दानी का मूँ खुला होना बहुत ही ज़ादा जरूरी है जिसे हम लोग cervix की opening कहते है जो internal OS होती है उसका 10 cm खुला होना बहुत ही ज़ादा जरूरी है लेकिन जो महला है कुछ pregnancy में गलतियां करती है नौवे महने में कुछ उनसे कुछ गलतियां होती है उसके वज़ा से मा लेजे कि कभी heavy lift आप ने कर लिया pregnancy के दोरान तो क्या होता है कि आपको वो दबाव पढ़के वो internal OS हो open हो जाती है और cervix की mouth खुल जाती है तो कई बार देखा जाता है कि ऐसे case में उसको naturally खुलना नहीं चाहिए था लेकिन यह समय के पहले खुल गया और इससे आपके pre-mature delivery के भी संभावनाएं होती है लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप natural तरीके से cervix का mouth खुलना चाहते है तो आपको end screen पे या फिर i button पे उस video की link दे दूँगी या फिर description में ज़रूर देख लीजेगा कि अगर आपको cervix की mouth को open करना है तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है और अगर आपको पूरी pregnancy अगर safely निकालना है internal OS नहीं खुला होना चाहिए तो आपको कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है उसके बारे में भी वीडियोस है तो मेरे चैनल पे विजिट करिए और तूसरा भी मेरा चैनल है जिसका नाम है twins my world care उसको भी आप देखेगा तो normal delivery से related मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाई हुई है तो जैसा मैंने आपको बताया है कि इस तरह से उसकी opening खुलती है लेकिन natural अगर तरीके की बात की जाए अगर complete जो gestation पूरा हो जाता है आपकी pregnancy 9 मेंने complete हो जाती है उसके बाद ये खुद बखुद ये 10 cm तक खुलता है ये natural process है ताकि बच्चा दुनिया में कदम रख सके यही वो process होता है जिसके वज़ा से वो baby out होता है मुझे लगता है कि सारे बाते आपको समझ में आगे होंगी कि ये बच्ची दाने का रोल कहां से लेके कहां तक है एक women के life में बहुत जादा ये रोल play होता है तो इस वीडियो को completely देखा आपने उसके लिए thank you so much